हे एवरिवान मैं हो शुभी और आप देख रहे हैं ग्लैम अब करन वहरा को एक्टिंग फील में आए बस कुछ ही साल हुए हैं और इतने में ही उन्होंने अपनी एक अलग पहचान बना ली है पर कैसे उन्होंने एक नॉन फिल्मी बैग्डाउंड से आकर भी इस इंडुस्टिंग में जगा बनाई कहां से कंप्लीट की उन्होंने अपनी एड्यूकेशन और क्यों उनकी वाइफ ने करन की पहली को एक्टर को शो के सैट्स पर जाकर धपड मार दिया था करन की लाइफ से जुड़ी ऐसी ही जानी अंजानी बाते जाननी के लिए बने रही है इस वीडियो के एंड तक पड़ उससे बहले मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आप एंड तक जरूर देखे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें करन वहरा का जन पाथ जनवरी 1989 को न्यू डेली की एक पंजाबी हिंदू फैमली में हुआ था उनकी फैमली में उनकी मा रेनू वहरा के अलावा उनके एक भाई भी है कुनाल वहरा जो एक म्यूजिक प्रडियूसर और डीजे है साथ ही उनकी एक सिस्टर भी है कोमल वहरा से अपनी ग्रेजुएशन जब करन बस 17 साल के थे तब उन्होंने मिस्टर इंडिय कॉंटेस्ट में पार्टिसिपेट किया था और वह उस कॉंटेस्ट के वन अफ दॉफ फाइनलिस्ट में अपनी जगा बनाने में काम्याब रहे बले ही करन मॉदिंग इंडस्ट्री से काम्याब रहे हैं इस बारे में अब जान लेते हैं करन ने इस फील्ड में पैचान बनाई उसकी इंटरस्टिंग सी कहानी है बट उनके करियर के बारे में जानने से पहले मैं बता दू कि करन की सिस्टर कोमल वहरा इंडिया की फीमस रैपर और सिंगर रफतार की एक्स करन ने इस इंडस्ट्री में नाम बनाया उससे चार साल पहले साल 2012 में वह अपनी लॉंग टाइम गल्फ्रेंड बेला हांदा से शादी कर चुके थे जो फिलहाल स्पाइस जैट एरलाइन्स में ट्रेनर रिकूटर और ग्रूमिंग है आज करन की शादी को 10 साल हो चुके है और वो अपनी वाइफ के साथ बहुत अच्छी लाइफ जी रहे हैं पर करन के पहले ही शो के बाद से ही उनकी वाइफ और उनका नाम एक कॉंट्रोवर्सी से जुड़ गया था जिसके बारे में मैं वीडियो के एंड में शेयर करूंगी खेर तो मॉडलिंग करने के बाद क यू डैली के कंस्ट्रक्शन कमपणी में काम किया करते थे और उनके इस इंड्रस्ट्री में आने की कोई प्लैन्स नहीं थे पर एक्टिंग शायद उनकी डैषिनी में थी और एक्सिदेंट्ल वस इंडिस्ट्री आ गए दरहसुल उनका खुद कोय आक्ट बे casting नहीं था ब करन बताते हैं कि तब वो टीवी एड्स को भी सीरियसली लिया करते थे और आज तक डेली सोप्स को वो एक्टिंग स्कूल ही समझते हैं उनका मानना है कि एक्टिंग सिर्फ एक्टिंग नहीं होती बलकि एक्टिंग से रोज कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलता है साथ ही लाइट्स कैमरा की भी नॉलेज बढ़ती है जिसे हम टाइम के साथ प्रोफेशनल बन पाते हैं खैर तो कुछ टीवी एड्स में काम करने के बाद करण को साल 2016 से जिंदगी की महग टीवी शो से डेब्यू करने का मौका मिला जिसमें उन्होंने शौरया का रोल निभाया था ये शो उनका पहला टीवी शो था और शोड़ी बहुत पॉपिलरिटी पाने में कामियाब रहा इसके बाद साल 2018 में वो स्टापलस के शो कृष्णा चली लंडन में डॉक्टर वीर के रोल में कास्ट किये गए इस करेक्टर की उन्हें आइडियोलोजी और डिफरेंट शेड्स बहुत पसंद आये थे इसलिए उन्होंने अपनी करेक्टर के साथ एक्सपरिमेंट करना ठ कोई फरक नहीं पड़ता और ना ही वो प्रेशर से अफेक्ट होते हैं उनका फोकस बस अपने काम को फुल फोकस रुकर करने पर रहता है और वो रिस्क लेने से भी पीछे नहीं अड़ते बट करन वहरा की वाइफ बहला वहरा के लिए कुस साल पहले सुनने में आया था कि उन्होंने जिन्दगी की महक में करन की को एक्टर समिक्षा जैसवाल को स्लैप कर दिया था रिपोर्ट्स ये थी कि समिक्षा ने अपनी फ्रेंड से ये बोल दिया था कि करन पर उन्हें क्रश है जब करन की वाइफ को इस बारे में पता चला तो उन्होंने समिक्षा को करन से दूर रहने के लिए कहा जिस पर समिक्षा ने उनकी बात को लाइटली ले लिया और कहा कि क्रश होना कौन सी बड़ी बात है करन की वाइफ बैला को समिक्षा की ये बात अच्छी नहीं लगी और उन्हें टीवी के सैच पर जाकर उन्हें चाटा मार दिया इस बारे में बात अच्छे से समझते हैं और उन्हें इन बेसलेस रूमर से कुछ मतलब नहीं है तो इस बारे में अपना उपिनियन कमेंट जरूर करें वैसे करन निर्मल सिंग महराज जो उनके गुरू जी है उनकी टीचिंग्स को अपनी लाइफ में बहुत दिल से फॉलो करते हैं और यह वीडियो आपको पसंद आया होगा यदि हां तो ऐसे ही और भी लाइफ स्टोरीज देखने के लिए इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें मैं फिर आँगी एक ऐसे ही नए वीडियो के साथ तिल एन स्टे गनेक्टिट बी हैपी